होली के और कुछी दिन बाकी है तो विश्यू वेरी हैपी एंड सेफ होली रंग खेलिए पर सेफ्टी का जरूर ध्यान रखिए और हां खुब अच्छे अच्छे डिशेस बनाईए और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेर कीजिए आज मैं शुरुआत करूंगी छेनाक का मालपुआ से छानार मालपुआ जेटा खुबी शुर्षा दू होए एक बार ट्राई कोरे अभोश्य देखबेर ताहले चलूर आर देरी ना कोरे बानी एफेली छानार मालपुआ बैस घरे कीछु जा जीनी ठाके शेई दिये होए जा अब इससे क्या होगा इसमें बनाएंगे हम आप इससे क्या होगा इसमें बनाएंगे हाथ से भी इसको मिक्स कर सकते हैं लेकिन इसमें डालेंगे तो बहुत स्मूद बैटर और इसली हो जाएगा इसली तो उसी से हमने एक कप मैदा भी ले लिया अब हम इसमें मैदे से आधा सूजी इसमें मिक्स कर देंगे और अब देखिए अब देखिए हमने जितना मैदा यूज किया था उतना ही हम इसमें दूद मिला देंगे मिला के इसको blend करेंगे फिर इसकी जितनी consistency मतलब जरूरत है उस हिसाब से हम दूद या पानी भी मिला सकते हैं दूद मिलाने से अब हम इसको अच्छे से mix कर लेते हैं कि अब हम इसमें डालेंगे एक चमच सौंफ कुछ ब्लैक पेपर के दाना और थोड़ी सी इलाइची बस अब हम पूरे को एक साथ मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद यह थोड़ा सा जैसे टाइट लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा और मिल्क डालके इसको फिर से एक बार चला लेंगे तो देखिए यह बैटर रेड़ी है देखिए इसका कॉंसिस्टेंसी ऐसा बना है एकदम परफेक्ट है अगर थोड़ा सा थीक लगेगा तो हम दूद मिला सकते हैं पर यह कॉंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है तो देखिए इसकी कॉंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए आप इसमें थोड़ा ड्राइफ्रूर्स या किश्मिष्ट बगरा डाल सकते हैं आपकी मर्जी और इसके बाद इसको थोड़ी देर हम 15 मिनिर्स रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे उसके बाद इसे हम फ्राइ करेंगे जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है और तब तक हम चाशनी को बना लेते हैं चाशनी बनाने के लिए एक कप चीनी लेंगे और एक कप पानी लेंगे कर एक कप पनी क्क इस्ट मालपोह की चाशनी को एक तार दो तार यह सब होने की जरूरत नहीं है बस थोड़ा सा वु Yeh Chisam तो ही यह चाष्णी रेडी हो जाएगा थोड़ा सा चला देंगे ताकि चीनी नीचे से घुल जाए चीनी घुलने के बात बस हम लोग तीन चार मिनेट अगर इसको उबालेंगे तो ही रेडी हो जाएगा चाष्णी चीनी घुल चुका है देखिए इसमें उबाल भी आ चुका है तो बस तीन चार मिनेट तक उबालने से देखिएगा थोड़ा सा चिपचिपा हो जाएगा तो ही रेडी हो जाएगा और इसमें हम दो इलाइची डाल देते हैं इससे जो है इसका फ्लेवर जो है यह अच्छा आ देखिए तीन चार मिनेट उबल चुका है और थोड़ा सा एक ओएल थोड़ा ज्यादा ही डालेंगे आप कड़ाई में भी इसको फ्राइ कर सकते हैं तो यह देखिए रेस्ट करने के बाद बैटर का ऐसा कॉंसिस्टेंसी आया है हमारा बैटर रेडी है एकदम पर्फेक्षा जादा नहीं डालेंगे बस तीन ही डालेंगे तो इसको स्पेस मिलेगा अच्छे से फ्राई होने के लिए एक साइड फ्राई हो लेने दीजेगा पहले इसको छेचा नहीं किजेगा यह एक साइड थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तब यह आराम से ऐसे थोड़ा सा एक साइड फ्राई हो जाएगा मैंने फ्लेम को लो टु मीडियम में रखा है तो यह अच्छा से फ्राई होगा इ देखिए एक साइड इसका fry हो चुका है तो हम धीरे से इसको पलट देंगे देखिए कितना सुन्दर गोल्डेन कलर ऐसे हम पलट देंगे फिर इसके दोनों साइड जो है फ्राइ हो जाएंगे तो देखिए गरम रहते रहते चाशनी में डाल देंगे तो इसका रस जो है इसमें अब्सॉर्ब कर जाएगा अच्छे से तो इसी तरह हम और भी पुए फ्राइ कर लेंगे बैचेज में एक साथ फ्राइ नहीं करेंगे फिर अच्छे से फ्राइ नहीं होगा और जो हमने छेना जो बनाया था वहाइने घर पे ही बनाया था आप दूद को नीमबू से या दही से या विनिगर से किसी से भी उसको यह करके छेना बना लीजिएगा और छेना का जो है पानी थोड़ा जैसे ज़रने के लिए छोड़ दीजेगा फिर उसको यूज करिएगा तो देखिए बस दस ही मिनट लगते हैं पुए में पूरा रस ऐसे देखिए इसमें सोक कर लिया है तो इसको दस मिनट बाद हम उठाके इसका प्लेटिंग कर लेते हैं आप ये छेना से जो है भुआ बना कर देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा लगता है तो लीजिए तयार है हमारा सुपर सॉफ्ट छेना का मलपुआ इसे आप ड्राइफ फूर्ट्स या खुआ को स्प्रेड करके भी सर्फ कर सकते हैं और खूब एंजॉय क प्रेंट्स और फैमिली के साथ तो आज तक के लिए इतना ही मिलती हूं फिर नेक्स वेडियो में तब तक के लिए खुश रहिए स्वस्थ रहिए और धेर सारी खुशिया बातिये और यह आप देखिए यहां पर कितना सॉफ्ट बना है मालपुआ